हेलो एन नमस्का तो आज की वीडियो हम फिर लेके आगे हैं एक नया टॉपिक टैटिल्स इक्समरी बहुत लोगों का इसे चीज़े होती है एक उजेट चीज़े करने का ट्राइक करेंगे जिससे आपको आगे चलके डिक्सनरी इलेक्टड चीजों में प्रॉब्लम ना ठीक चैतनर तो आपने को कमेंट कर सकते हो कि यह टॉपिक में में प्रॉब्लम अधरीव कर देना को लाइक कर देना लाइक कर देना तो हम जानते डिक्सनरी का एक संटेक्स की बात करें अगर हम तो syntax क्या होता है इसमें होती है basically curly braces होती है और इसमें होती है key values pair तो यहां पर लिखा है जिसमें मैंने की syntax क्या है मेरा key value pair में होता है example के बात करो तो एक d नाम का dictionary है इसमें क्या है a की है b की है और c की है और corresponding के value होता है हम डिक्सिनरी का यूज करते हैं mapping type data को store करने के लिए घ्रमेर को map करना हो कोई data को तो उसके लिए हम क्या करते हैं जैसे कि लिए प्रोड़क्ट की बात करें ठीक है अब बात करते हैं कि डिक्सिनरी के elements को हम access करते है ठीक है तो जैसे हम list में access करते थे हम पास list है list में element है तो list को क्या करते है index हम index लिखते है index के साब हमारे यहां से जो भी element होता था वह आ जाता है ठीक है यहां पर क्या है हमारे क्योंकि की वैल्यू पेर है ठीक है कि यह है की वैल्यू पेर है तो हमें बेसिकली क्या करते हैं इसमें दी में हम यहां पर की लिखते हैं ठीक है क्या करते हैं इस वार क्या करते हैं की का यूज करते हैं ठीक है तो जैसे कि यहां पर है यह मेरा लटसे की इसके इसके मैं कर गया ठीक है अब मैं डी ऑफ ए रन करूंगा अगर मैं जाना चाहते हूं कि एक की जो है मैं उसकी वेलिव क्या है तो मैं क्या होँगा डी-अफ ए टी ओफ ए मेरा क्या देगा मेरा वैल्यू जो भी इसके कर्सपॉंडिंग है मेरे पास ऑके आगे देख नह अब एक और नाई ची लेट से एक डिक्सिनरी में ये पास है जैसे कि ये वाली इसके अंदर बेसिकल का है मेरा अब करेंगा अब करेंगा अब करेंगा उसको कंसीडर करेगा उससे पहले वाले को consider नहीं करेगा ठीक है यानि की कहने का मतलब कि define यह पहले हुआ होगा लेकिन बाद में जाके इसकी value क्या होगी अपडेट होगी तो जो सबसे लास्ट में जो value रहेगी वही basically this value होगी ठीक है तो जैसे कि यह इसको मैंने रन कर रहा ठीक है अम मैं कहता हो print करो इस dictionary को तो मैरेको मेलेगी यह dictionary ठीक है जिसमें तीन keys और value pair है that is brand, model और जो भी उसका year है और यहाँ पर हम year देख सकते हैं कि year हमारे पास क्या है year basically हमारे पास है है 2020 ठीक है तो ऐसे यागन में इसका लेंथ प्रिंट करो तो लेंथ भी मेरे पास कितने आ रहा है इस पर्टिकुलर डिक्सिनरी का क्योंकि अकॉर्डिंगली वो तीन एलेमेंट ही कंसेडर करेगा ठीक है यह तो होगे यह बात आगे देखते तो यहां पर एक मेरे का कीमेर डिक्सिनरी एक जीक्सिनरी है जिसके एक की जो है एक की की वैल्यू जो places कि क्या है कि जो टिक्सिनरी होता है उसमें हम वैल्यूज में कुछ भी स्ट्रॉर नम का सलँ QuestT च्रिंग फole Out Bürork 측 यहां पर क्या खानाँ यहां पर हमने एक डिक्सिनरी करक रख्ख unique तो मेरे को यह पूरी की पूरी यह डिक्सिनरी मिल जाएगी यह लिस्ट मिल जाएगी अब इस लिस्ट के अंदर की वैल्यू को अगर मैं करना चाहँगे जैसे कि मैं लिस्ट के मैं कैसे अक्सिस करता हू ज Candle स dobr です É जो कहा है एक्सेस कर सकते हों के इंडेक्स पर दिक्सिनरी जो क्लरण एक जो इंडेक्स पर तो हर एक बार करके यहां पर प्रिंट होता है लोगी आगे बात करते हैं तो जैसे कि यहां पर मैं क्या कर रहा हूं कि एक और डिक्सेनरी है जिसमें क्या है कि कि नमारे पास क्या है एक डिक्सेनरी है जिसमें ब्रैंड है मॉडल है और यह है मैं चाहरा हूं मैंने क्या करा यहां पर डिक्सेनरी.model मैं किसी भी पर्टिकूलर डिक्सेनरी में की को लेकर उसके वैल्लीव को किसी भी वेरियेबल पर रहा हूं मैंने क्या कि x का ठीक है this dictionary.model करा और उसको मैंने कहाँ store किया है x नाम के variable ठीक है तो जब मैं x को run करूँगा तो मेरा x में value आ रहा है कि Mustang जो की model का मेरा क्या है value है उसको मैं x में प्राप्ट कर पा रहा हूँ ठीक है तो dot get method भी same यही काम करता है जो यहाँ पर यह करता है ठीक है तो यहाँ पर मैं this dictionary dot get करूँगा और model करूँगा तो यहाँ पर मेरे को मिल जाएगा Mustang ठीक है अब सेन्चीज में अगर मैं चाहता हूँ कि यह जो डिक्सणरी है मेरा कि जो भी डिक्सनरी है दिक्स्ट करना है थिक्स्टाइल डांप उसके अंदर particular कौन कोन सी कीश है तो उसकी list मैं चाहता हूं मैं क्या कुंगा डॉट कीस लिखूंगा तो मैं को सारे जो भी किस हैना उस पर्टिकूलर डिक्सिनरी में वह सारे में मिल जाएगा ठीक है ओके तो कीज ऐसे हम कीज अप्टेंड कर सकते हैं से अगेशियों एक है ठीक है अब मैं क्या कि इसमें मैं को बेसिकलि क्या करना है कि modification करто कर लॉजब है यहां पर गर मैं लिख भी दूझ कि हम basicलि क्या करें modifying dictionary क्या करें modify a dictionary हम हम इसमें क्या करें modify जहत तो यह एक यह ir is एक्स का ब्रैंड जो है उसमें इकोल टु कहुंगा एक्स के ब्रैंड में जो भी वेल्यू है उसको सेट किसके बराबर कर दो एक्टीव ऑखें नहीं होता है जो कि हमने पर्ठ आख एक्स ब्रैंड पर जाएगा जो भी उसकी फयल्यू होगो उसको सेट करेंगा किसके अक्टीव मes इनुकूर्णlevant वा इसको मेरा सेश को प्रैंड करूंगा तो हमारा क्या हो गया यहां पर जो भी ब्रैंड था उप्टेन कर सकते हैं ते यहां पर क्या करके हम सारे उस श्यारी के पर्टिकूलर जितनी भी की उसको हमने अप्टेंग कर ठीक है सेमँ में हम क्या कर रिश्ट देगा औप सेट अफ की मेर ठीक है तो सेट आपको रिटर्ण करेगा जो हम डॉट आइटम लगाएंगे न तो ट्टॉट आईटम ह्ımै basically का कर में एक लिस्ट देगा लिस्ट के लिस्ट के अंदर basically key value पेर का basically हम है set वेलु पिलेगा दूसरा key 2 value 2 ऐसे कर अगर में set ज्यवबत होगी तो मैं क्या कै diferentes युद्ट है सेट कर सकते हैं this dictionary.items इक और चीज़ हमने यह यह झो जो कई गरा था कि ऐसे यह मैंतर्ड यू है इस चीज को यू उज करके हमने क्या क्या अपडेट कर मैं हमने फॉर्ड को प Apr then करके क्या किया क्या ऑककी वह अपे तो एक और हमतीड है जिसे हम अपडेट कर सेख्बाइए लाट अपडेट में तो डॉट अपडेट मेठड भी क्या करेगा डूट अपडेट मेठ बेड़ी क्या लेगा एक की लेगा एक वैल्यू लेगा ठीक है और वहाँ पर जाके उस क्रिस्पोंडिंग की कि अकॉर्डिंग क्या करेगा वेल्लिव को अपडेट कर देगा तो जहांपे हमारे पास एक dictionary है जिसके अंदर की है brand model यह हम मैं चाहता हूं कि एक नया की value pair में इसमें append करना चाहता हूं एड करना चाहता हूं मैं क्या करूंगा लिकूंगा इस उसमें square bracket खो लूँगा ठीक है उसमें मैं की दूँगा जो मैं की बनाना चाहता हूं ठीक है तो जैसे हम अपडेट करते थे अपडेट करते थे तो वहां पर कोई पर्टिकूलर वो की अल्रेडी अवेलेबल है तब तो उसकी वैल्यू को क्या कर देगा जो हमने नई वैल्यू देगा उसको अपडेट करेगा तो यहां पर क्यूंकि कलर नहीं था तो हमने क्या करा अब जब मैं इसको प्रेंट करूंग तो हमारे पास ब्रैंड फॉर्ड मॉडल मस्टैंग और यह नया की वैल्यू प्यार आ गया क्या कर सकते हैं अगर मेरे को मान लिया रिमूव करना है इसमें से पर्टिकूलर रिमूव करना है किसी की को तो हम करते हैं डॉट पॉप क्या करता है किसी पर्टिकूलर इंडेक से इंडेक से एलमेंट को क्या करते है रिमूव करते हैं पर्टिकूलर एक की वैल्यूव कर और यह हमारे डिक्टिरी है इसमें हमने जैसे ही. पॉप पर आइटम मेफड फे एक पॉप आइटम मैफड लिए पॉप आइटम क्या करेगा जैसे हम इसको रन करेंगे तो बेसिकल यह क्या करेगा कि जैसे हमारे पास अभी पॉप आइटम क्या करेगा कि लास्ट वाला जो भी होगा इस पर्टिकुलर में लास्ट जो भी वैल्यू पेर होगा उसको उड़ा देगा तो पॉप आइटम क्या करता है लास्ट एलमेंट को उड़ाता है जबकि पॉप मेथड हम पर्टिकुलर किसी भी पर्टिकूलर की व तो अब जब मैं हम प्रिंट करेंगे ठीक है तो यहां क्या कर रहा है डेल मेथड में कोई है नहीं तो एर रहा है लेकिन हम क्या करते हैं इस चीज़ को ठीक है अब मैं अगर इसको कहूं कि यह करो तो अब देखों अगर आपको लास्ट अल्सों हम क्या कर सकते हैं डॉरी डिक्सेनरी को खाली कर सकते हैं तो अगें मेरा एक डिक्सेनरी है ठीक है करते हैं किसी नहीं डिक्सेनरी में। कपी कर सकते हैं क्या और क्या करते हैं छूड़ अख एक उस्तों हुमारे पास कुछ मैं बता हूँ हुए सेक्ट तो रखते हैं रखते हैं राम और उसका एज रखते हैं 5. 9, तुकिक्ष, सेम एक और रखते हैं, let's say की मोहन, ठीक है, उसका Age रखते हैं 10, ठीक है, अब यह एक मेरा Dictionary है इसके अंदर मैं क्या क्या कहूंगा, इसको मैं, अब एक list है इसको मैं Dictionary कर सकता हूँ, ठीक है साथ मैं ऐसे भी कर सकते हो लेट से डिक्ट कर दिया ठीक है और इसके अंदर मैं दे दूँँगा की राम इकोल्स टू राम ठीक है इकोल्स टू नाइन ऐसा करके भी साइध हम क्रियेट कर सकते हैं ठीक है और अगर मैं प्रिंट कर रूटे को तो हम ऐसे भी क्रियेट कर सकते हैं बेसिकली ठीक है तो यह दो में थटे अब हम बात करते कुछ कुछ कुश्चिन्स की ठीक है क्यों क्या भी तक हम चीजे समझ चुके हैं तो आगे का जो लूप्स वगयरा का इसको समझने के ठीक है यह हमारे पास डेटा है डेटा किस चीज का है देखा लाए तो इसमें कहा है माई फैमिली है ठीक है माई फैमिली के अंदर का है चाइल्ड वन है चाइल्ड टू है चाइल्ड थ्री है चाइल्ड फोर है ठीक है चार चाइल्ड है ठीक है की है और हर एक की की वैल्यू ओया तो हमें क्या करना है इसके अन्दर हॉभी के पास एक लिस्ट है कि आभी के पास कि अक लिस्ट है मैं रुभित को यह बताना है कि वो कॉन कौन से बच्चे है जिनको पसंद को फांद डार त्र चॉल्ड के नाम का मैं जो बिसिकली जिनको क्या पसंद है क्रिकेट पसंद है मैं चाहूं गए कि आप एक मिनट के लिए पॉस्ट करो वीडियो को और ट्राइ करो ठीक है कि कहते करना है ठीक है फिर हम सॉलीशन करते हैं तो आज आपने ट्राइ कर लिया होगा और मेरे को पूरी उमीर्ब है आपने नहीं करें होगा फिर भी कोई बात नहीं यह आपके ऊपर है आपका ध्रीक्रिक है हम इसको सॉल्ब करते हैं तो क्या हुआ है हम सीच array को सकते हैं मैं तो मैं क्या क्राओंगा मैं को..? my family मेराowing है मैं family dictionary के अन्दार हमारे पास क्या है या की values pair है okay key values pairs है जिसमेan.. key क्या है.. चायल्ड है value क्या है.. value मा मेरा एक dictionary है तो अगर मैं इस value को.. चखा Meanwhile.. min key डालूगा.. ऱ चाइयल्ड वन डालूंगा तो मेरा यह पूरा पूरा वैल्ली आ जानए एडिक्शनरी आनगे ला टाहिए यह गो scrolling यहां तक मेरा क्या है यह पर्टिकुलर चाईयल का डिक्स्णरी आप इस चायोड डिक्स्णरी के अंदर मि одно चाहिए होबी इकशन करों तो मेरा का होबब वाला तो मेरे को मिलेगी यह पूरी की पूरी डिक्सियनर्य मेरे को मिलेगी ऐजा इस dairy मेर को सार्च करना है क्रिकेружग चैए और क्रिकप होगा तो मैं क्या कर czym एक एक लिष्टे की डिक्सियर्डी बनाऊंगा जिस में मैं नेम्स को अपैंड करता हुआ तो अगर क्रिकेट होगा तो मैं इसको अपेंड करूँगा नहीं होगा तो कुछ नहीं करूँगा अब हम बात करते हैं इसमें थोड़ासे लॉप्स कबारे तो अब वे को कहा है कि सबसे पहले मेरे को चाहिए माई फैमिली ठीकर के अंदर की कीज तो अगर मैं कहूं डिक है किस प्रिंट कर जहां मैंने आए को तो हमें क्या मिला की मिलें गारे सारी यहाँ से जोब हम करेंगे तो हमें क्या मिलेगी परट्टीकवलरली की मिलेगी क्या मिलेगी है की मिलेगी अगर अब मैं यहीत आओँ στα 만elia दूंढ़ कि इसका जो फेल्लिव है ठीक है स्वेड़ों से एक एक इकमा मैं कहा ह्ए हूँ की जो माइ फैमिली है को कोई अ मैं धेखू तो Always चायड वन विह कि ये है चाई फोका विलू यह अए यह थीसे में को क्या मिल रहा है ही मिल रहा है ठीक है अब मेरे को क्या चाही है मेरे को चाहिए की के एंदर की वल्यूस को एकसेस करना हो ठीक है क्या है यहाँ पर एक चीज और जब मैं कहूंग żad now myfamily.values ठीक है और मैं print करूँ गाומild gehe तो मेरे को direct के क्या मिल जाएंगे वैल्यू मिलीगें क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ मैं रन कर रहा हूँ myfamilies के values पर loop run कर रहा हूँ यहाँ पर मैंने सिर्क myfamilies कहा था तो यह basically मेरे को return कर रहा था key तो जिए अब ध्यांसर समझाओ करूंगा और प्रिंट करूंगा आई ठीक है यही पर एक और केस क्या था कि my family dot values कर दिया हमने ठीक है और मैं कहा रहा हूं कि अब my family dot value कर दिया तो जो भी आया ना उसको मैं i print कर तो आईगी कुछ क्या है करेगा यह बेसिकलि हमें error देगा क्योंकि यह आई जो है ना हमारे पास अभी यह बेसिकलि क्या है values है values है ना की की है ठीक है की नहीं है यह यह values है ठीक है तो my family का जो हम indexing करेंगे तो क्योंकि my family से कोई element access करना चाहते है यहाँ पर हम की डालते हैं अभी उसकी value मिलते है लेकि हम क्या कर रहें यहाँ यहाँ पर values डाल रहें क्योंकि i में हमारे values आ रहे है not key ठीक है तो यहाँ पर यह जो है यह basically मेरा क्या है माई जो है मेरा एक calidad है ठीक है तुडक है तो क्या करूंगा अब इसके ःदर जो में आ गया है आई मेरे पास क्या है यह प्रॉपर डिक्सेनरी है मेरे पास मैं जाना चाहूंगा adesso होबी वाले में मैंने क्या करा एक नेम से नाम का एक एंप्टी लिस्ट लिए जिसमें मैं नेम से अपना स्टोर करूंगा ठीक है मैंने क्या रन करा for i in my family.values ताकि मेरे i में particularly क्या यह values आजे तो अब क्या करूंगा मैं चेक करूंगा if cricket is in i of hobby अगर i का hobby आई का यानि कि पहला चाइल्ड वन पहला यहीं आएगा तो i का जो hobby है i hobby basically मैं क्या करूंगा इसकी से इसकी value को obtain कर रहा हूं ठीक है तो उसके value में जो इसकी list है उसमें अगर की है basically cricket है तो क्या करेगा names में मैं append कर दूँगा अपने name को ठीक है यानि कि अगर इसमें cricket है hobby में तो इसका जो name है कि i का जो name है उसको मैं append कर दूँगा तो यहां पर आएगा यहां पर आएगा यह दो होंगे तो दोनों में और जब में last में print करूँगा name तो basically क्या होदेगा मेरे को name मिल जाएगा ठीक है जैसे कि अगर मैं यह दिखाओं कि i.values को जब मैं refer कर रहा हूं तो i.values में में basically क्या रहे सारे जो dictionary थे ठीक है तो अब मैं जैसे ही इसको run करूँगा तो मेरे को वो नाम समिल दाएगे list जो बच्चे क्या प्रते cricket जिनको पास थे ठीक है तो आइगेस यह question आपको समझ में आया होगा और थोड़ा सा क्लियर हुआ होगा कि कैसे हम लूप में run करते हैं चीज़ों ठीक है एक और question हमारे पास ठीक है और मैं फिर से कहूँगा कि यह चीज़ को आप try करना तो question क्या है कि generate a list ठीक है एक list generate करना है जिसमें क्या होगा basically dictionary होंगी ठीक है नेम का और amount का यह हमारे पास एक transaction का data है जिसमें नेम है transaction one है transaction two है मतलब जो दो transaction हो है और transaction किसमें कि है name है दिया हुआ year है कब हुआ है और क्या-क्या और comma amount होगा amount में amount उसका ठीक है यह dictionary होगे ऐसे से मेरे को हर एक transaction के लिए basically एक dictionary create करने लिस्ट के अंतर ठीक है तो मैं कहूंगा कि आप try करें फिर से एक मिनट पॉस करके ठीक है तो हमने try करा होगा जो कि absolutely आपने नहीं करा होगा पर फिर मैं मान के चलता होगा अपने करा होगा मतलब मैं समझता हूँ कि आप अच्छे हो तो हम क्या करने यह data है हमारा हमें क्या चाहिए हमें basically यह जो है ना यह सारे एक तो amount चाहिए जिसमें यह सारे add होंगे हमारे पास ठीक है और दूसरा क्या चाहिए नेम चाहिए ठीक है तो आइगेस समझ में आ रहा हूँ कि हम क्या करेंगे basically हम क्या करेंगे कि जो डी नाम का dictionary हमारा ठीक है डी नाम का क्यों मैं लिस्ट एक बेसिकली एक लिस्ट जनरेट करना है जिसके अंदर क्या को एक डिक्सिनरी नाम का मैंने एक एमटे लिस्ट कर धिक्रेट कर रहा ठीक है अब मैं क्या क्या करें फोर आइक मेरे को यह मिलेगा और चौता है मेरे मेरे को ए मिलेगे टायक्ट वेल्यूस मिलें जो लिमा इते हैं jsु मेरे सारे जो अंदर वाला यह वह मिलिया ठीक है अब मैं क्या करूँगा एक temporary dictionary बनाऊंगा एक जैसे ही मैंने इसके अंदर में क्या करूँगा नेम नाम का की बनाऊंगा क्योंकि अरेडी नहीं था मेरे पास इसमें क्या करना है एक एक काम तो हो गया मेरा अब मेरे को चाहिए दूसरा काम क्या कि अमांट करना है मैरे को तो मैं क्या करूँगा एक सम नामका वेरीयवर बना है क्योंकि मैं क्या कहिए अब मैं क्या कहुए पर यह बेल्किपर मैं क्या क्योंकि यह पूर्य आँटम्स क्या है मेरी यह यह बिक्सिनरी है और जब मैं इसका यह मिल रहरा है कि आई आइटम में जो भी है आंटम्स के बात करें तो आइटम के अंदर या तो मैं कीस चाहएब था या व्यार्यूस चाहएब दो और लूप करा मैंने वैलूस में तो पहला कहाँ 140 फिर 130 फिर 200 एट करते गए अब क्या कर i कहां तेंप डिक संधर्यूर्य में इस दूसरा की मैं बनाओंगा और ऐसे करते करते हैं सब में होगा और लास्टली मैं क्या करूंगा प्रिंट करूंगा तो यह चीज मेरा रन करेगा और मेरे को पर्टिकुलर्ली देगा कि नेम मेरा आइधेकर को वीडियो पसंद आया होगा कई तो अगर पसंद आया है तो वीडियो पर लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो पूरा देखा करना तेंक यू